अगाक पी तो आज करेंगर बीच्वाइव गुद्वाइब कारी आज हम लोग लोग करेंगे जर्णल लॉलेज में एनिमल्स के बच्छों की नेम्स जैसे हम लोग हीमन से हम लोग हीमन से है human का मतलब क्या होता है human मतलब होता है आदमी तो हम आदमी हैं आदमी के बच्चों को क्या कहते है वो तो आपको बहुत अच्छे से याद होगा आप लोग याद करिए जब assembly होती है इसकुल में तो teachers बोलते हैं कि सारे kids सारे kids एक साथ खड़े होंगे humans के बच्चों को हम लोग baby भी कहते हैं है न हम लोग ऐसे बात करते हैं कि यह baby boy है यह baby girl है humans के बच्चों को हम लोग child यह children भी कहते है child is singular child means single child and children means more than one child तो यह हतो हमें पता है कि human के बच्चों को हम लोग क्या कहते है kids कहते है child कहते हैं and baby कहते हैं लेकिन क्या हमें ये पता है कि हम लोग animals के बच्चों को क्या कहते है पता है different different animals के बच्चों को na different different names किसी बुलाया जाता है हमारे आस पास तो बहुत सारी animals पाय जाते हैं जैसे dog cat, deer, elephant bear, sheep तो जितनी भी different different animals है न तो उनके बच्चों के नाम भी different different होते है जैसे हम लोग dog के छोटे बच्चे को क्या कहते है puppy, look here dog के छोटे बच्चे को क्या कहते है हम लोग puppy, this is dog ये dog है, ये बड़ा dog है और ये उसका baby है तो ये dog के baby को क्या कहते है हम लोग puppy, dog का baby क्या कहते है puppy, this is cat और ये cat का बेबी है cat का बेबी क्या बहलता है prosody जो अभी अभी झनम लिए हैं या पर बहुत ही छोते है थोड़े दिनों की despi ये बहुत प्यारे होते हैं ये आपको हाम भी नहीं गाता है या आपके साथ खेलते हैं और ये क्या हूरा इसे क्या क्या किटन कैट के बेबी को क्या कहते है किटन तो आज हमें यही लर्ण करना है आज हम लर्ण करेंगे जो भी हमारे आसपास में एनिमल स्पाइज आते हैं जिनको हम जानते हैं उनके बेबी की नेम्स उनके बेबी की नेम्स so let's start dog तेजी से बार्क नहीं कर सकता है डाउग क्या करते है डाउग डाउग जो अब यह बार्क करते हैं बार्क मतलब भाउगना बार्क बी ए आर के बार्क मिन्स भाउगना यानि कि डाउग का साउंड कैसा होता है यह बार्किंग साउंड होता है यह बाग करता है, और cat क्या करती है cat तो meow करती है M-E-O-W meow, so dog के बीबी को क्या कहते है, puppy and cat के बीबी को क्या कहते है, kitten okay, come to the next the next animal is horse okay, आप लोग कभी देखा है एक दम छोटा सा horse, एक दम छोटा सा मतलब horse का बीबी देखा है कभी आप लोग ने horse के बीबी को कहते है, foal foal, f-o-a-l foal, so हमनों learn करेंगे, जब भी हम कभी बड़ा सा horse देखेंगे so, क्या बोलेंगे उसे, this is horse और horse के बीबी को क्या बोलेंगे foal, यानि कि जब भी हम लोग small horse देखेंगे, जो एक दम बेबी जैसा है, horse का बेबी है, so उसे हम लोग बेबी नहीं बोलेंगे, उसे क्या बोलेंगे foal, foal, foal उसे horse भी नहीं बोलेंगे, कि यह small horse है, नहीं, small horse नहीं बोलेंगे हम लोग बोलेंगे, this is foal, and this is horse, horse, बड़ा horse, and horse का बेबी is called foal next, next animal is sip, sip, sip sip means भीड भीड के बच्चे को क्या बोलते है, sip का बेबी क्या कहलाता है, lamb sip का बेबी कहलाता है, lamb so यह सारे names हम लोगों को learn करने है, अच्छा आपको sip का utilization पता है, sip हमारे लिए कैसे helpful होता है हम लोग na, sip का जो hair होता है इससे क्या करते है, इससे ulan cloths बनते है, sip के hair से ulan cloth बनता है, sip और इसके बेबी को क्या बोलते है, lamb the next, next is duck duck, duck duck के बेबी को क्या बोलते है, duckling so यह तो बहुत ही interesting नाम है देखो duck, और duck क्या आगे क्या क्या d-u-c-k, duck और इसके आगे क्या लगा दिया, l-i-n-g so duckling, duck के बच्चे को क्या बोलते है, duckling a baby of duck is called duckling duckling horse, horse furl, यह तो learning क्या था, तो सिर्फ revision के लिए हमने डाल दे है, यहाँ पर next, next is cow यह तो हमारी हम लोग इसको अपने घरों में रखते हैं, अपने साथ और यह हमारे लिए बहुत ही ज़ादे important है, यह बहुत ही ज़ादे important animal है, हम लोग cow से क्या लेते हैं, cow से हम लोग दूद लेते हैं, जो multiple products बनाते हैं हम लोग multiple edible products बनाते हैं, जैसे दूद से क्या बनता है, पनीर बनता है curd बनता है, दूद से हम लोग लसी बनाते हैं कर्ड से फिर लसी बनाते हैं दूद से क्या बनाते हैं दूद से घी बनता है और दूद से हम लोग छाज भी बनता है वैसे दही बना के फिर उसे छाज बनाते हैं यानि कि जो काव है तो यह तो हमको बहुत सारे edible products देती है, बहुत सारे खाने वाली चीजे देती है इनके milk से हम लोग produce करते हैं बहुत सारे, तो यह तो बहुत ही important animal है, cow cow, और cow के बच्चे को क्या कहते हैं, आप लोग ने cow के बच्चे को तो देखा ही होगा, इसलिए, सब के घर में होता है in fact cow, cow के बच्चे को बच्चे को बोलते है calf, calf cow, cow baby is called calf, चलिए, names learn करिए cow baby is called calf okay, the next next animal is deer, deer deer means hidden, और यह देखो, यह है, deer का baby deer के baby को क्या कहते है, fawn fawn, fawn, f-a-w-n fawn, fawn fawn fawn, okay done, come to the next this is bear bear, भालो, यह तो wild animal में आता न, bear is a wild animal so bear and bear के baby को क्या बोलते है, कब bear के baby को क्या बोलते है, कब, कब c-u-b, कब, कब is bear baby, कब is bear baby, the next is pig, pig के baby को देखो, यह pig का baby है pig का baby क्या कहा लाता है, piglet piglet, यह भी बहुत similar है, जैसे अभी हम लोग ने duck के baby को क्या learn किया था, duck का baby क्या कहलाता है, duckling यानि कि duck में हम लोग क्या करता है, l-i-n-g add कर देता है, वैसे ही pig के baby में क्या करते है, देखो, pig लिखते है, p-i-g, pig, उसमे let add कर देता है, तो piglet piglet कौन होता है, pig piglet का baby है, यह आपको exercise अभी provide की जाएगी, आपको यह exercises complete करने है, then again you will have this exercise, आपको यह exercise भी complete करना है, ओके आपको यहाँ पर goat का baby लिखना है, goat की baby को क्या कहते है, goat का baby कहलाता है, kid, यह तुम्हें ने बता यह नहीं, तुम्हें बता देता हूँ, goat का baby कहलाता है, kid, cat का baby कहलाता है, look here, cat, cat कहाँ पर, यहाँ पर, cat का baby कहलाता है, kitten, ओके, यह deer है, deer का baby कहलाता है, अभी यह भी learn के हम लोगों ने, deer का baby कहलाता है, fawn, and this is what, this is a baby of lion or lioness, तो lioness gives birth to, lioness किसको birth करती है, lioness birth करती है, कब C-U-B, यानि कि lion के बच्चे को भी क्या कहते है, कब lion के बच्चे को भी कब कहते है एक और कब हम लोगों ने लर्ण किया आज आप लोग खुद रिकॉल करके बताए किस के बच्चे को और हम लोग कब कहते है you know what, हम लोग tiger के बच्चे को भी कब कहते है, और lion के भी बच्चे को क्या कहते है, कब This is what, this is a baby of kangaroo, kangaroo के बच्चे को क्या कहते है kangaroo के बच्चे को कहते है joy, g o e y, joy यह कह, number six number six है roaster या फिर hen का baby, और इसे क्या कहते है अप लग खुद बता, यह तो जानते हो न this is called chick chick, c h i c k chick, this is chick this is chick so, यानि की goat के बच्चे को कहते है goat कीट को क्या कहते है, kid lion कीट को क्या कहते है, cub cat कीट को क्या कहते है, kitten kangaroo किट को क्या कहते है, jord deer किट को क्या कहते है, fawn and hen के किट को क्या कहते है, chick बतलब बहुत छोटी छोटी जो मुर गया आते हैं यह फिर मुर गया आते हैं उन्हीं क्या कहते हैं चेक So आप लोगों की exercises भी complete करनी है This is it for today Bye-bye, thank you, have a good day